नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में realme Narzo 70 vs realme 12 Plus 5G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही 6.42 इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही 2.97 इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो दोनों फ़ोन में सेम ही 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Narzo 70 में 188 ग्राम्स जबकि 12 Plus 5G में 190 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। चलिए अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 20:9 मिलता है।
Any ideas?
बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फ़ोन में सेम ही 6.67 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही 1080x2400px FHD+ मिलता है। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 87.36% है। बात करें PPI density की तो दोनों फ़ोन में सेम ही 395 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Narzo 70 में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में मोनो कैमरा देखने को मिलता है। और 12 Plus 5G की बात करें तो इसमें 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Narzo 70 में 10 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और 12 Plus 5G की बात करें तो उसमें 11 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 7 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे। हार्डवेयर में सबसे पहले बात करें CPU की तो दोनों फ़ोन में सेम ही 6 नैनोमीटर है। GPU दोनों फ़ोन में सेम ही माली G68 MC4 देखने को मिलता है। चिपसेट दोनों फ़ोन में सेम ही MediaTek Dimensity 7050 मिलता है। बात करें RAM की तो Narzo 70 में 2 ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें 6 GB 8 GB की रैम मिलती है, जबकि 12 Plus 5G में 1 ही ऑप्शन देखने को मिलता है।
जिसमें 8 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो Narzo 70 में 128 GB की स्टोरेज मिलती है, जबकि 12 Plus 5G में दो विकल्प देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB 256 GB storage मिल जाती है।
Any ideas?
एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Narzo 70 में अप टू 1 टेराबाइट, जबकि 12 Plus 5G में अप टू 2 टेराबाइट्स है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V14 देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में 5000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Narzo 70 में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 15,365 rupees, 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 16,999 रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें 12 Plus 5G की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 18,390 rupees, 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 21,999 रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो realme Narzo 70 में 8 फ़ायदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें realme 12 Plus 5G की तो उसमें 3 फ़ायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में दोनों फ़ोन सेम ही है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Moto G04 4G है, दूसरा Tecno Camon 35G है, तीसरा Vivo Y200 Pro 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर phone की बात करें तो उसमें realme Narzo N65 5G है।
Any ideas?
और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।